Hello everyone, how are you all? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। Friends, this is me Ranjan Singh और आप देख रहे हैं englishtak। फ्रेंड्स, आज मैं आपको सिखाने वाला हूं In terms of। जी हाँ, In terms of पूरे इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो क्यों ना हम उसे सीख लें। लास्ट टाइम मैंने डिस्कस किया था कि despite of, in spite of, in terms of, in the beginning of, ऐसे बहुत सारे एक सीरीज तैयार किया था। बट कुछ लोगों का इस-, अ, मेरे पास कमेंट आया है कि सर In terms of का यूज हम कहाँ करते हैं, बाकी हमें बहुत कुछ पता है। तो In terms of को हिंदी में कहते हैं के हिसाब से या फिर के मामले में। जैसे अगर आपको बोलना हो कि पढ़ाई के हिसाब से वह बहुत अच्छा लड़का है, ठीक है, पढ़ने के मामले में वह बहुत अच्छा लड़का है, क्रिकेट खेलने के मामले में वह बहुत आगे है, तो इस जगह हम In terms of का यूज करते हैं। अब मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि In terms of के बाद जब हम कोई, अ, कुछ यूज करेंगे तो वह नाउन होगा या फिर जिरंड होगा, यानी जो वर्ब होगा वो आईएनजी होगा। देखिए एग्जाम्पल के तहत आपको 100% समझ में आएगा, but please do not skip the video, आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है, ठीक है फ्रेंड्स। अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि कोई भी वाक्य है उसे हमें इस तरीके से बोलना है कि वह क्रिकेट खेलने के मामले में बहुत आगे है, तो in terms of playing cricket he is very forward. अब देखो यहाँ In terms of के बाद हमने एक कॉमा लगाया है। अगर इस वाक्य को हम इस तरीके से बनाएं कि he is very forward in terms of playing cricket, तो यहाँ कॉमा नहीं लगाना पड़ेगा। यानी In terms of का यूज किसी वाक्य में पहले यूज करेंगे तो वहाँ कॉमा लगाना जरूरी है। खाना पकाने के मामले में वह बहुत आलसी है, तो बोलेंगे in terms of cooking food she is very lazy, या फिर she is very lazy in terms of cooking food, ठीक है। अब आप एक, अ, एग्जाम्पल बना सकते हैं, तुम पढ़ाई के मामले में बड़े चालाक हो, तो बोल, आप क्या बोलोगे, you are very clever in terms of study, या फिर बोल सकते हो in terms of study you are very clever. इस तरीके से हमें एग्जाम्पल बनाना है। फ्रेंड्स, मैं आपको 2-3 एग्जाम्पल दिया हूँ, बाकी क्या करना है आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। जैसे इंग्लिश बो-, बोलने के हिसाब से मेरा कॉन्फिडेंस लेवल अच्छा है, in terms of speaking English my confidence level is well, ठीक है, तो आप ऐसे बोल सकते हो। लिखने के मामले में तुम बहुत धीरे हो,
लिखने के मामले में तुम बहुत स्लो हो, यानी धीरे हो, तो in terms of writing you are very slow, या फिर बोल सकते हैं you are very slow in terms of writing. पैसे कमाने के मामले में मेरा नसीब बहुत ख़राब है, तो in terms of earning money I have bad luck, या फिर बोल सकते हैं I have bad luck in terms of earning money. Friends, यदि आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा हो तो आप अपने सभी दोस्तों से ज़रूर शेयर करें। And one more thing that I want to tell you, आपको प्रैक्टिस करना है आईने के सामने। फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत। कीप वॉचिंग englishtak।